साथियों नमस्कार, Guruji RP Sheoran के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज मैं आपको 10 बीघा ज़मीन दिखा रहा हूँ। बहुत सुंदर ज़मीन है। इसमें आप सामने देख सकते हैं सोलर लगा हुआ है और पास में डिग्गी बनी हुई है। नरमा भी इस ज़मीन में जो है लगा हुआ है। और ये ज़मीन वैसे पानी वाली है, नहर का पानी इसमें लगता है। सवा दो घंटे नहर के पानी की बारी है, लेकिन ये ज़मीन जो है अभी भी खसरों में है। जो राजस्थान की ज़मीन खसरे में होगी वही अदर स्टेट के लोगों के नाम हो पाएगी। अभी इसकी चकबंदी नहीं हुई है, कुछ ही समय बाद इसकी चकबंदी हो जाएगी, फिर ये बाहर वालों के नाम नहीं हो पाएगी। तो बहुत अच्छी ज़मीन है, ग्वार लगा हुआ है, नरमा है, सवा दो घंटे नहर के पानी की बारी भी है, डिग्गी भी बनी हुई है और ट्यूबवेल भी आपको चलवा करके दिखाएंगे। हमारी टीम के जो सदस्य गए हुए हैं उन्होंने पानी पिया है, पानी को पास किया है और बहुत अच्छी जो है ज़मीन आप कह सकते हैं इसे। 10 बीघा ज़मीन है। और अगर मैं रेट की बात करूं तो साढ़े पाँच लाख रुपए इसका रेट रहेगा, क्योंकि नहर का पानी लगने से उन ज़मीनों के जो है भाव 2-3 लाख रुपए सामान्य ज़मीन से महंगे हो जाते हैं। ये जो है ट्यूबवेल को चला दिया गया है और बारिश का सेशन होने के कारण इसमें अभी तक पानी नहीं लगा हुआ। कोई आपको यहाँ फवारे वगैरह, नोज़ल वगैरह नहीं दिखाई दे रहे। जैसे ही पानी की ज़रूरत होगी तो नोज़ल वगैरह लगा करके भूमि को सिंचित किया जाएगा। हमारे टीम के सदस्य आज यहाँ गए, उन्होंने ट्यूबवेल को काफ़ी देर तक चलाया भी और पानी भी पी करके देखा। ये राम प्रताप जी हैं, देख सकते हैं आपको उधर मिलते हैं जब जाते हैं तो इन्होंने भी पानी को पास करके बताया कि ठीक पानी है। और ये ज़मीन अगर आपके भाव में पड़ती है साढ़े पाँच लाख रुपए में तो आप इसे ले सकते हैं। आपको यहाँ पूरी तस्दीक करवाते हैं, जितने भी हमारे पास में ज़मीनें हैं वो सारी आपको दिखा करके रेट वगैरह में जब आपको जचती है, आपके बजट में कोई ज़मीन पास होती है तो उसको पूरी तस्दीक के साथ, पूरे आधिकारिक तौर पर वाजिब कागजातों के साथ आपको जो है नाम करवाते हैं, कब्ज़ा दिलवाते हैं। और जो भी कोई बात है वो पहले ही हम आपको अवगत करवा देते हैं। कोई भी हिडन बात नहीं रहती, कोई हिडन चार्ज नहीं रहता। अगर मैं बात करूं तो इसका ज़िला बीकानेर है और तहसील लूणकरणसर है। अर्जनसर जो शहर है उससे ये 3-4 किलोमीटर के ही दायरे में ये ज़मीनें मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका कारण ये भी है कि बाहर वाले जो यहाँ इन्वेस्ट करते हैं तो उस प्रॉपर्टी में ग्रोथ होता है।
अन्य ज़मीनों के मुकाबले जो आप देहात में ले लेते हैं वो खेती के पर्पज़ से तो सही रहती हैं, उनका रेट भी वहाँ आपको कुछ कम देखने को मिलता है, लेकिन ग्रोथ जो है, रेट में तेज़ी, वो शहर के नज़दीक की ज़मीनों में ज़्यादा होती है। तो साथियों, आप यहाँ पर आ सकते हैं, आने से एक दो दिन पूर्व हमें सूचित कर सकते हैं। जितनी भी हमारे से संभव सहायता होती है उसके लिए हम पूरी तरह से तत्पर रहते हैं।
किसी भी प्रकार की समस्या का आपको सामना नहीं करना पड़ता। और अगर आप भी कोई किसान हैं, आपकी ज़मीन इस राजस्थान के इलाके में है, तो आप हमें फ़ोन करके उसके बारे में बता सकते हैं। सुंदर सा वीडियो बना करके भेजें और जो बातें हैं वो साफ़ कहें और जो रेट है उसमें भी आप जितनी पारदर्शिता बरतेंगे उतना ही आपका काम सुगम होगा। क्योंकि ज़मीनें या तो कोई दिक्कत है, मान लो पानी की या और किसी चीज़ की, या फिर रेट की ज़्यादा दिक्कत है, कोई ना कोई ऐसी समस्या होती है, उसी के कारण ज़मीन जो है थोड़ी रुक जाती है। अगर वाजिब चीज़ें हों और वाजिब दाम हों और जो आप बता रहे हैं वही सारी बातें हैं तो ऐसी दिक्कत नहीं होती। हमारे बहुत से अच्छे क्लाइंट हैं, वो तुरंत पहुंच करके उस चीज़ को ले लेते हैं। तो साथियों, आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं और आपने जो हमारा चैनल लाइक किया है, सब्सक्राइब किया है, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं। इसी तरह से आप हमारे चैनल के लिए प्यार, प्रेम, विश्वास दिखाते रहिए। हम भी जो है पूरा प्रयत्न करते हैं। हर प्रकार की जो ज़मीन है वो चाहे हरियाणा है, पंजाब है, अपना राजस्थान है, जहाँ से भी हमारी टीम के सदस्य किसी ज़मीन को अच्छी प्रकार से तस्दीक कर लेते हैं या कोई किसान हमसे संपर्क करता है तो उसके हितार्थ हम जो है चल पड़ते हैं। अपनी वाणी को साथियों यहीं पर विराम दे देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।